नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीभ की उस समस्या के बारे में जिसको ये कहा जाता है कि जीभ बंधी हुई है या फिर जीभ का मोटी होना। अगर हम इसको साइंटिफिक लैंग्वेज में बात करें तो आप जैसा इसमें देख पा रहे हैं, हमारी जो जीभ होती है वो हमारे मुंह के निचले हिस्से, अंदर के हिस्से से एक टिश्यू से जुड़ी हुई होती है। इस टिश्यू को हम कहते हैं लिंगुअल फ्रेन्युलम। तो ये जो टिश्यू है ये हमारी जीभ को जोड़ कर रखता है, लेकिन कईयों में क्या होता है कि ये पूरी जीभ से, यानी कि जीभ का जो अगला हिस्सा जो कि फ्री होना चाहिए वो फ्री नहीं रहता है और जीभ के अगले हिस्से को भी जोड़े रखता है और इसकी वजह से जीभ हमारी पूरा मूवमेंट नहीं कर पाती है और जिसकी वजह से अक्सर तुतलाने या फिर हकलाने की समस्या होती है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको ये एक्सरसाइज बताने वाले हैं, आप कैसे बिना सर्जरी के, सर्जरी इसका लास्ट ऑप्शन होता है, लेकिन इसके अलावा भी अगर आप किसी एक्सरसाइज को करें और उससे अगर फ़ायदा हो तो मेरे ख्याल से वो बहुत ज़रूरी हो जाता है आपको बताना। तो आज जीभ की हम कुछ ऐसी एक्सरसाइज आपको बताएंगे जिससे आप ये जो टिश्यू है, इस टिश्यू की जो फ्लेक्सिबिलिटी है उसको आप बढ़ा सके, जीभ के मूवमेंट को आप बढ़ा सके। चलिए शुरुआत करते हैं। तो टंग टाई यानी कि एंकिलोग्लोसिया के लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आप इस टिश्यू को एक तरह से इतना टोन करें कि इसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो बढ़े। तो सबसे पहले तो हमें जो एक्सरसाइज करनी है वो बहुत सिंपल एक्सरसाइज है, आपको बहुत ज़्यादा इसके लिए किसी एक्सपर्ट की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये ज़रूर ध्यान रखें, शुरुआत में हो सकता है कि आपको इस एक्सरसाइज की वजह से दर्द हो, क्योंकि वो टिश्यू आपका इतना हार्ड है, इसकी वजह से आपको उसमें थोड़ा सा दर्द हो सकता है। लेकिन इतना ज़्यादा भी ना करें कि उससे ब्लीडिंग आने लगे, क्योंकि ब्लीडिंग अगर आएगी जीभ में तो उससे आपके इन्फेक्शन का डर रहता है। तो धीरे धीरे आप एक्सरसाइज की जो हार्डनेस है उसको बढ़ाएं, लेकिन शुरुआत में हल्का फुल्का अगर दर्द हो तो उससे घबराएं भी नहीं। तो सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप जो एक्सरसाइज है उसमें जीभ को जितना हो सके बाहर निकालें। देखिए इसके लिए क्या ज़रूरी है, जीभ को आपको जितना हो सके जो ठोड़ी है उसकी तरफ लेकर जाना है। बताता हूँ कैसे। ठीक है, तो दो से तीन मिनट आपको ये एक्सरसाइज करनी है। अगर ज़्यादा दर्द हो रहा है तो रुक जाएं। धीरे धीरे जैसे जैसे आपकी एक्सरसाइज आप करने शुरू करेंगे तो उसके बाद आगे वक्त के साथ ये जो आपका दर्द है ये भी ख़त्म होगा। लेकिन अगर दर्द ज़्यादा हो रहा है तो थोड़ा रिलैक्स करें, थोड़ा सा रेस्ट करें। हल्के फुल्के दर्द की मैं बात पहले ही कह रहा हूँ, हल्का फुल्का दर्द हो सकता है, लेकिन अगर दर्द बढ़ता है तो इस एक्सरसाइज को थोड़ी देर के लिए होल्ड रखें। दूसरी एक्सरसाइज है, जीभ को आपको पीछे की तरफ लेकर जाना है, लेकिन पीछे की तरफ ले जाने के लिए आपको मुंह में जगह बनानी पड़ेगी, तो उसके लिए आपको मुंह खोलना है। तो आपको जो निचला वाला जॉ है उसको नीचे की तरफ खोलना है, पूरा खोलना है, और जीभ का जो अगला हिस्सा है, ये जो जीभ का अगला हिस्सा जो फ्री हिस्सा है, इसको आपको पीछे की तरफ लेकर जाना है। उससे क्या होगा कि जो टिश्यू है, ये जो टिश्यू है इसमें खिंचाव होगा और इस खिंचाव की वजह से जो इसकी इलास्टिसिटी है वो बढ़ेगी और जीभ का जो मूवमेंट है उसको करने के लिए आपको ज़्यादा मोमेंटम मिलेगा। तो इसके लिए आपको जीभ को पीछे ले जाना है, मुंह को खोलना है। देखिए कैसे।
और कोशिश कीजिए कि जो जीभ का जो अगला हिस्सा है उसको आप ऊपर वाला जो तालू है उसमें पीछे के पीछे जो जगह है वहाँ पर टच करने की कोशिश करें। इसमें भी दर्द हो सकता है, लेकिन आप आराम आराम से इस एक्सरसाइज को करें। एक से दो मिनट की ये भी एक्सरसाइज आपको करनी है, ठीक है। तीसरी इसके लिए एक्सरसाइज है कि आपको जो अपने दांत का अंदर का जो हिस्सा है, ऊपर के दांतों का जो अंदर का हिस्सा है, उस पर आपको प्रेशर करना है जीभ के अगले हिस्से से। जो हम त बोलने में जो हम इस्तेमाल करते हैं जीभ को, उस तरह से हमें इसको इस्तेमाल करना है। त में हम क्या करते हैं कि ऊपर के जो दांत हैं उनके आगे वाले दांतों के अंदर वाले हिस्से को हम टच करते हैं, लेकिन इसमें अब आपको प्रेशर डालना है। देखिए किस तरह से। इससे क्या होगा कि आपकी जो जीभ की वो जो टिश्यू है, उस टिश्यू को एक एक्सरसाइज और टोन करने का जो मौका मिलता है, उसकी वजह से आपकी जीभ की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, आपका हकलाना कम होता है, आपका तुतलाना कम होता है। तो ये कुछ तीन बेसिक एक्सरसाइज है। इसके अलावा भी बहुत सारी एक्सरसाइज हैं। आप अगर मेरे YouTube Channel पर डिटेल्स में जाकर देखेंगे तो कुछ वीडियो ऐसे भी हैं जिसमें मैंने जीभ की और भी कई एक्सरसाइज बताई है, लेकिन ये आ, कुछ सवाल थे मेरे पास कि बेसिक ऐसी कौन सी एक्सरसाइज हो सकती है जिससे टंग टाई की जो समस्या है या हकलाने और तुतलाने की जो समस्या है उसको दूर करने के लिए बेसिक एक्सरसाइज की जा सके। तो इस एक्सरसाइज को आप करेंगे तो निश्चित तौर पर मुझे पूरा विश्वास है कि आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। और आप किस विषय पर वीडियो देखना चाहते हैं मुझे ज़रूर बताएं, ताकि मैं उस विषय पर आपको वीडियो बनाकर आपकी समस्या का समाधान कर सकूं। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद आगे जो उस पर बेल आइकन है उसे ज़रूर हिट कर दें, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो बनाऊं तो आप तक उसकी जानकारी अपने आप एक नोटिफिकेशन के ज़रिए पहुंच जाए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।